हेलो फ्रेंड, आज मैं मिठाई लेकर आई हूँ आपके लिए। ये देखकर आप सोच रहे होंगे कि ये मावा का मिठाई है, लेकिन ये मावा का मिठाई नहीं है। ये देखने में कितना टेस्टी लग रहा है, उतना ही टेस्टी ये खाने में भी लगता है और बनाना बिल्कुल आसान है। देखिए कितना अच्छा लग रहा है ना। तो चलिए मिठाई बनाते हैं। मिठाई बनाने के लिए Buter biscuit ले लेंगे, फैमिली पैक पूरा एक पैक ले लेंगे। इसमें चौबीस बिस्किट है, सभी को डाल लेंगे। एक बॉल लेंगे, बॉल में बिस्कुट को एक एक कर डालेंगे। अब इसको थोड़ी सी दूध लेंगे, इस तरह से डाल देंगे। अब थोड़ी सी दूध लेंगे, दूध सिर्फ उतना ही डालना है जिससे बिस्किट अच्छे से पूरी तरह से भींग जाए। देखिए इस तरह से थोड़ा थोड़ा ही करके डालेंगे, ज़्यादा दूध नहीं डालना है, नहीं तो हमारा डो का शेप नहीं आएगा। इस तरह से ऊपर से भी हल्का हल्का चम्मच से डाल दीजिए अगर पूरी तरह से बिस्किट नहीं भींगा है तो, क्योंकि ये इसको पूरी तरह से भिगोना है तभी बिस्किट फूल जाएगा। पूरी तरह से भिगो के रख देंगे। चलिए इसको रख देते हैं, जिससे ये थोड़ा देर छोड़ देंगे, जिससे ये अच्छे से फूल सके। एक चॉपिंग बोर्ड लेंगे, थोड़ी सी काजू लेंगे, काजू को इस तरह से बारीक कट कर लेंगे। बहुत ही छोटा-छोटा टुकड़ा कट करना है। इस तरह से देखिए काजू को कट कर लेंगे। आप और भी कोई ड्राई फ्रूट डाल सकते हैं, मैं सिर्फ काजू ही डालूंगी। इस तरह से देखिए बारीक चॉप कर ली हूँ। अब बिस्कुट को लेंगे, चलिए देख लेते हैं बिस्कुट अच्छी तरह से फूल गया है कि नहीं। देखिए बिस्कुट फूल गया है। अब इसमें नारियल का मुरादा डालेंगे पचास ग्राम, ग्रेटेड कोकोनट है। मिल्क पाउडर डालेंगे, कोई भी मिल्क पाउडर आप डाल सकते हैं किसी भी ब्रांड का। पचास ग्राम मिल्क पाउडर डालेंगे। इसमें चीनी हम लोग नहीं डालेंगे क्योंकि मिल्क पाउडर भी मीठा होता है और बिस्किट भी मीठा होता है, इसलिए चीनी नहीं डालना है। और काजू अब जो बारीक हम लोग कट करके रखे थे उसको डालेंगे और डालकर अच्छे से मिक्स कर लेंगे। इस तरह से देखिए डो का शेप दे देंगे, डो बना लेंगे। देखिए कितना अच्छा से मिक्स हो गया है ना। इसी तरह से अच्छे से मिक्स कर लेंगे। देखिए हमारा डो बनकर बिस्किट का तैयार है, बिस्किट कोकोनट का। इस तरह से डो बना लेंगे। अब चॉपिंग बोर्ड लेंगे या कोई भी प्लेटफॉर्म पे भी आप इसको बेल सकते हैं। अच्छे से मिक्स कर लीजिए डो को, जिससे डो पूरी तरह से चिकना हो जाए। देखिए इस तरह से मिला लीजिए। अब इसको बेलेंगे हम लोग।
थोड़ी सी हाथ से फैला देंगे, फैलाकर फिर एक बेलना ले लेंगे, उससे इस तरह से बेल लीजिए। आपको जो शेप देना है दीजिए अपने अनुसार। मैं गोल बनाऊंगी, देखिए इस तरह से चारों तरफ से। और एक चीज़ का ध्यान रखिएगा, बहुत ही हल्के हल्के हाथ से बेलना है, ज़्यादा प्रेशर नहीं देना है, नहीं तो ये अच्छे से बेलाएगा नहीं और टूट जाएगा, पूरी तरह से फट जाएगा। अब काजू को इस तरह से बारीक के कट कर लेंगे। कट करके चारों तरफ इस तरह से फैलाएंगे। देखिए चारों तरफ लगाएंगे। देखिए देखने में कितना अच्छा लग रहा है ना। अब बेलना लेकर इसको हल्का सा, बहुत ही हल्का हल्के हाथों से चारों तरफ घुमा देंगे, जिससे काजू हमारा अच्छे से उसमें सेट हो जाए। देखिए इस तरह से तरह से एक चाकू लेकर कट कर लेंगे। मैं बर्फ़ी का शेप दे रही हूँ, आपको अपने अनुसार आप कोई भी शेप दे सकते हैं। इस तरह से कट कर लेंगे। देखने में ये बिल्कुल मावा लग रहा है, लेकिन बिना मावा बिना दूध का मिठाई बनकर तैयार है। I hope आपको मिठाई पसंद आएगा। तो टेस्टी और स्वादिष्ट मिठाई बनकर तैयार है। इस तरह से कट कर लेंगे। देखिए मैं कट कर ली हूँ। अब ये साइड वाला पोर्शन है, इसको हटा लेते हैं, साइड रखते हैं और एक एक कर मिठाई को निकाल लेंगे। देखिए कितना अच्छा मिठाई बनकर तैयार है। अब ये जो साइड वाला पोर्शन था उसका मैं रोल बना ली हूँ। आप कोई भी शेप अपने अनुसार दे सकते हैं, अपना मनचाहा शेप दे सकते हैं। देखिए मैं साइड वाला का रोल बना ली हूँ, कितना अच्छा लग रहा है ना देखने में। तो हमारा मिठाई बनकर तैयार है। कितना झटपट बन गया है और बनाना कितना आसान है, बिना मेहनत बिना झंझट का मिठाई बनाइए। देखिए देखने में भी कितना अच्छा लग रहा है, इसका टेक्सचर वगैरह भी कितना अच्छा है और ये खाने में बहुत टेस्टी लगता है। तो आप लोग एक बार ज़रूर बनाकर ट्राई करिएगा। चलिए मैं आपको तोड़ कर दिखाती हूँ। देखिए कितना अच्छा लग रहा है ना और कितना सॉफ्ट भी है। जब ये मिठाई खाइएगा तो एकदम मुंह में घुल जाएगा। तो I hope आपको मिठाई पसंद आया हो। मिठाई कैसा लगा कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताइएगा। मिठाई पसंद आए तो एक लाइक कर दीजिएगा और सब्सक्राइब कर दीजिएगा। हाँ दोस्तों, बेल आइकन ज़रूर प्रेस कर दीजिएगा ताकि मेरे आने वाले वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिल सके। शेयर भी ज़्यादा से ज़्यादा कर दीजिएगा। Thank you.